यह मेरे एक student का doubt है इस question को solve कर रहे हूं है find the value of x3 plus y3 plus z3 minus 3xyz if x2 plus y2 plus z2 equal to 83 and x plus y plus z equal to 15 ज्यादा मुश्किल कोश्चर नहीं है actually सोचना है हमारे पास यह वाली identity क्या बनती है इस identity का expansion क्या बनेगा दिखिए x3 plus y3 plus z3 minus 3xyz x plus y plus z होगा and x2 plus y2 plus z2 minus xy minus yz and minus zx होगा यह तो identity आपको आती ही होगी अब इसमें क्या है इस identity के according हमारे पास इसकी value है इसकी value है इसकी value कहां से आएगी एक और identity आपको 9th में सिखाई गई है उसकी help से आएगी यह वाली इसकी value x plus y plus z whole square इसकी identity क्या होगी x2 plus y2 plus z2 plus 2xy 2yz, 2zx अब तो मैंने 2 को common निकाल लिया तो xy xy plus yz plus zx ठीक है यह हो गया common में निकाल लिया तो इस identity से पता तो चल गया होगा आपको कि इसकी value निकलाएगी क्योंगी इसकी भी value given है हमारे पास और इसकी भी value given है तो put करके देखें 15 को square कर दो और इसकी value क्या है 83 है plus 2xy plus yz plus zx ठीक है 225 से 83 minus करना है और यह multiply में है और फिर upon में डाल देना है 2 तो क्या value आजाएगी इसकी इसकी नेक्स्ट में हमें इसमें हमने value डाल देनी है जो है न यह वाली येलो पार्ट में कोई बात भी राइट में कर लोते है मेरे पास थी x3 plus y3 plus z3 minus 3xyz की value थी 15 आया था ना x plus y plus z तेक है x plus y plus z 15 आया था ठीक है and यह multiply में है और 83 minus x plus y plus z की value क्या आया थी लेट सी देखिए 71 आया ठीक है 71 को डाल दो multiply करो 15 और यह क्या आएगा 12 आजाएगा ना इंटो 12 यह आजाए 180 value इसके x3 plus y3 plus z3 minus 3xyz की value निकाल ले थी होंको तो oi x3 x3 plus y3 plus z3 minus 3xyz की value अभी हमने निकाली है 180 इस type के question में दो identity लगती है यह तो लगनी ही है क्योंकि इसका ही तो value निकालना है लेकिन हमको या तो x2 plus y2 plus z2 की value गिवन नहीं होती या फिर इसकी नहीं गिवन होती कुछ questions में इसकी विवन नहीं होती तो फिर यही वाली same identity की help से हम सारे question solve कर देते हैं ठीक है बेटा इस type के 3-4 question कर लो सब समझ आ जाएगा बख़ा